असलाम वालेकुम दोस्तों कैसे है आप आज मैं आपको नानी अम्मा की कहानिया सुनाओंगा पता है जब मैं छोटा था तब मेरी गर्मियों की छुटी में मैं अपनी नानी के गिया था वहाँ गर्मी के शिंदत इती थी कि मुझे नीम दीनी आए फिर मेरी नानी अम्मा ने कहा आओ बेटा मैं तुम्हें आज कहानी सुनाती हूँ कहानी एक दफ़ा का जिकर है कि एक गाउ में शेक चली रहा करता था एक दफ़ा वो अपने दोस्तों के साथ क्रिकेट खेल रहा तो साथ वाले घर में उनकी बॉल चली गई उन्होंने कहा चलो भायो साथ वाले घर से बॉल ले आते हैं वो फलांग गय दिवार उदर गई तो उन्होंने पता है क्या निखा उन्होंने देखा कि एक बुड़ी अम्मा ऐसे करके बैठी वी है और सौमने बुड़ा होसा प वाल थोड़ी देर बाद अम्मा जी ने हाथ यूं कर दिया उसने का अम्मा झी सबर कर जो अभी खीर पक कर रही है साथ यूँ कर दिया फिर उसे चडा गुस्ता तो उन्हें उठाई कर्मा गरैंग खीर और हम्मा जी करदांए आब मजी इस है अभा बंसे नोर एक पर्दे के पीछे और शेक्चिली को तो कोई जगई नहीं मिली वह पंखे के उपार चड़ गया फिर जल्दी जल्दी लोग आए महलेवाले आए उन्हों ने कहा कि अम्मा जी अम्मा जी क्या हुआ है अम्मा जी ने कहा मैं क्या जानू उपर वाला जाने उन्होंने कहा अम्मा जी अम्मा जी घर के अंदर कोण आया था अम्मा जी ने कहा मैं बिचारी बुंधी मुझे क्या पता उपर वाला जाने फिर उन्होंने कहा अम्मा जी अम्मा जी हाथ किसने जलाया फिर उन्होंने कहा कि मैं क्या जानू उपर वाला जाने ये सुनके शेख चली को इतना गुसा आया कि वो कहने लगा क्या सब कुछ उपर वाला जाने जो बैड की नीचे गुसा है वो ना जाने जो पर्दे की पीछे चुपा है वो ना जाने तो अल्मारी के अंदर गुसा है वो ना जाने यही कहने वाला था तो उसका पंखा नीचे गिर पड़ा फिर लोगों ने उसे इतना कूटा इतना कूटा इतना कूटा कि उसने अपने भोले पन में अपने सब दोस्तों को इतना कुटवाया कि उसके दोस्तों ने बार में मिलके उसे कूटा तो बताईए दोस्तों आपको मेरी कहानी कैसी लगी पताए जब मैंने ये अपनी नानी से कहानी सुनी थी तो मुझे बहुत मीठी नींदाई थी बताईए आपको भी नींदाई कमेंट में बताईए बहुत जाल मैं आपके लिए कच्छी और नई कहाने लेके आउँगा इसी के साथ अपने दोस्ताहा कुरेशी को इजाज़ दीजिए अल्ला हाफिस